Hello everyone, this is Payal Tiwari and today we will study adjective. तो ADJECTIVE को हिंदी में विशेषण कहते हैं। So the first question is what is ADJECTIVE. So इसका डेफिनेशन हम सबसे पहले जानते हैं। तो देखिए, ADJECTIVE का डेफिनेशन होगा a word which qualifies a noun or a pronoun is called an ADJECTIVE. Okay, यानी एक ऐसा वर्ड जो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताता है, उसकी क्वालिटी बताता है, ओके, उसको क्वालिफाई करता है। यानी ADJECTIVE ऐसे वर्ड को कहते हैं जो नाउन और प्रोनाउन के बारे में कुछ भी कहता हो। और यहाँ एक बात ध्यान देंगे कि क्वालिफाई करना, विशेषता बताना मतलब अच्छाई भी और बुराई भी, ठीक है। जैसे राम इज़ गुड और सीता इज़ बैड, ओके, तो ये गुड बैड दोनों ही क्वालिटी है, ठीक है। तो इस पे हम ध्यान देंगे। विशेषता मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ पॉजिटिव ही, नेगेटिव भी उसके साथ होता है, ओके। तो आइए इसका हम एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे Mamta is a good girl, तो यहाँ ममता क्या है? ममता एक नाउन है। तो नाउन के बारे में क्या कहा जा रहा है? Mamta is a good girl, okay. तो यहाँ पे गुड जो है ये ADJECTIVE है, ओके, क्योंकि ये वर्ड जो है गुड, ये ममता यानी नाउन का, नाउन को क्वालिफाई कर रहा है, नाउन की विशेषता बता रहा है, ठीक है। जैसे रोहन इज़ ब्रेव, रोहन जो है वो बहादुर है, ठीक है। तो यहाँ ब्रेव ADJECTIVE है क्योंकि ये रोहन की विशेषता बता रहा है। जैसे this is a green shirt, okay, यानी यह एक ग्रीन शर्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है ADJECTIVE? यहाँ पे ग्रीन, इसका कलर, इसकी विशेषता है, ओके। तो यहाँ पे इसको क्वालिफाई कर रहा है किसको? दिस, जो कि एक प्रोनाउन है, ओके। तो यहाँ हम समझ सकते हैं ADJECTIVE का डेफिनेशन एग्जाम्पल के साथ, ठीक है। आइए अब हम देखते हैं काइंड्स ऑफ ADJECTIVE, यानी ADJECTIVE के कितने प्रकार होते हैं, ठीक है। तो हेडिंग देंगे Kinds of adjective. तो अब हम देखते हैं कौन कौन से काइंड होते हैं ADJECTIVE के। So adjective is divided into ten parts. Okay, तो हम देख लेते हैं वो टेन पार्ट्स कौन कौन से हैं। तो देखिए, पहला है प्रॉपर ADJECTIVE, सेकेंड है adjective of quality, third adjective of quantity, fourth है adjective of number, fifth demonstrative adjective, sixth distributive adjective, seventh है interrogative adjective, eighth is possessive adjective, ninth is emphasizing adjective and tenth is exclamatory adjective. Okay, तो अब हम जान चुके हैं कि ADJECTIVE के जो टेन काइंड्स हैं वो कौन-कौन से हैं। ठीक है, तो अभी तो उतना अच्छा से समझ में नहीं आ रहा होगा, क्लियर नहीं हो पाया होगा। तो जब हम बारी-बारी से इसको एग्जाम्पल के साथ वन बाय वन इसके प्रत्येक काइंड को पढ़ेंगे तब हमारा जो जितना भी काइंड है ये क्लियर हो जाएगा कि कौन सा ADJECTIVE किस काइंड का है। ठीक है, तो आइए हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट काइंड से, जो है प्रॉपर ADJECTIVE। तो देखिए हेडिंग देंगे, फर्स्ट पार्ट जो है फर्स्ट काइंड क्या है वो प्रॉपर ADJECTIVE। इसका डेफिनेशन देखते हैं। An adjective which is made of a Proper noun is called a proper adjective. Okay, यानी ऐसा ADJECTIVE जो प्रॉपर नाउन से बना हो उसे हम प्रॉपर ADJECTIVE कहते हैं। ओके, अब हम इसे एग्जाम्पल के साथ समझेंगे। For example, proper noun, proper ADJECTIVE. हम डेफिनेशन में क्या पढ़े हैं? An ADJECTIVE which is made of a proper noun. तो यहाँ हम देखेंगे कि प्रॉपर नाउन से प्रॉपर ADJECTIVE कैसे बन जा रहा है, ठीक है। तो देखिए, प्रॉपर नाउन, प्रॉपर नाउन मतलब आपको याद है ना कि, उम, किसी ख़ास व्यक्ति वस्तु का नाम, ठीक है, या किसी ख़ास जगह का नाम। तो देखिए, जैसे प्रॉपर नाउन में India, okay, India special country, हमारा देश। तो देखिए, इसका प्रॉपर ADJECTIVE जब हमें बनाना होगा तो होगा इंडियन। ओके, तो देखिए इंडिया जो है ये एक प्रॉपर नाउन है और प्रॉपर ADJECTIVE कैसे है, एक सेंटेंस बना के हम देखते हैं। जैसे I am an Indian, okay, मैं एक भारतीय हूँ। ओके, तो आई, मैं, यानी मैं क्या हूँ, आई क्या है यहाँ, प्रोनाउन है, ठीक है। और पहले हमारा क्लियर है कि नाउन प्रोनाउन के बारे में कुछ भी जो कहा जाता है वो ADJECTIVE होता है। ओके, यानी उसको क्वालिफाई करता है। तो देखिए आई को क्या क्वालिफाई कर रहा है, इंडियन, यानी मेरे बारे में क्या बताया जा रहा है कि मैं एक इंडियन हूँ, भारतीय हूँ। तो यहाँ इंडियन जो है ये प्रॉपर ADJECTIVE है, ठीक है। तो ऐसा और भी बहुत सारे वर्ड होते हैं जो प्रॉपर नाउन में होते हैं और उनसे प्रॉपर ADJECTIVE बनता है। जैसे अमेरिका, तो अमेरिकन, ओके। जैसे जापान एक स्पेशल कंट्री है और इसका जो होगा प्रॉपर ADJECTIVE वो होगा जापानीज़, ओके। वैसे ही रशा, तो रशा का प्रॉपर ADJECTIVE होगा रशियन, ओके। जैसे इंग्लैंड, इसका होगा इंग्लिश, ओके। या ध्यान देंगे इंग्लिश लैंग्वेज भी है और इंग्लिश वैसे लोगों को कहते हैं जो इंग्लैंड के वासी हैं, ठीक है। जैसे हम इंडिया में रहते हैं तो हमें इंडियन कहा जाएगा, तो वैसे ही इंग्लैंड में जो पीपल रहते हैं उन्हें इंग्लिश कहा जाता है, ओके। अब हम इस पर कुछ नोट लिखते हैं, ठीक है। तो नोट नंबर वन जो है वो है प्रॉपर ADJECTIVE का फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल होता है। हम नाउन में भी पढ़े थे कि प्रॉपर नाउन का फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल होता है। तो हम प्रॉपर ADJECTIVE के डेफिनेशन में पढ़ चुके हैं कि वो प्रॉपर नाउन से ही बनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ प्रॉपर ADJECTIVE का फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल होता है, ठीक है। इसे हम नाउन याद करके भी इसको हम याद रख सकते हैं इस रूल को। और जो नोट नंबर टू है वो है प्रॉपर ADJECTIVE भी अपने आप में प्रॉपर नाउन है। ओके, इसका एग्जाम्पल हम देख लें तो देखिए, जैसे Mister David is American, okay, तो अमेरिकन ये तो हम अभी पढ़े हैं कि ये जैसे अमेरिका में रहने वाले को अमेरिकन, तो ये जो है अमेरिकन ये प्रॉपर ADJECTIVE है। ओके, और यही सेंटेंस जैसे Mister David is an American, okay, यहाँ जो अमेरिकन है ये नाउन भी है, और कौन सा नाउन? प्रॉपर नाउन। ओके, तो ये रूल हमको याद रखना है कि प्रॉपर ADJECTIVE जो होते हैं वो अपने आप में एक प्रॉपर नाउन भी है। ओके, जैसे वी आर इंडियन, ओके, हमें पता है ये प्रॉपर ADJECTIVE है, वी आर इंडियंस, ओके, तो ये क्या है? प्रॉपर नाउन भी है। रूल याद रखना है दोनों। ओके, बहुत ही इजी है इन दोनों को याद रखना। अब हम चलते हैं ADJECTIVE के सेकेंड काइंड पे। ओके, सेकेंड काइंड हमारा क्या था? Sorry sorry, ADJECTIVE of quality. पहले इसका डेफिनेशन देखेंगे हम।
An adjective which shows a quality or a state is called an adjective of quality. Okay, यानी ऐसा ADJECTIVE जो क्वालिटी भी दिखाएँ और स्टेट यानी अवस्था भी दिखाएँ, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल पहले हम देख लेंगे कि कौन-कौन से ऐसे ADJECTIVE हैं जो ADJECTIVE ऑफ क्वालिटी में आते हैं। ओके, तो देखिए जैसे good, bad, good, bad, strong, weak, great, happy. Happy state है, सैड स्टेट है, मैड जो है वो भी स्टेट है, fat, thin, short, big, small, honest, यानी ऐसे जितने भी वर्ड हैं जो क्वालिटी यानी अच्छा बुरा दोनों पॉजिटिव पॉइंट भी एंड नेगेटिव पॉइंट भी बतलाते हों और स्टेट बताती हूँ, अवस्था बताते हूँ। जैसे हैप्पी, जैसे I am happy, तो ये मेरी विशेषता थोड़ी ना है, ये स्टेट है, ये क्वालिटी नहीं है, स्टेट है। तो ADJECTIVE ऑफ क्वालिटी जो है वो क्वालिटी और स्टेट दोनों को दिखाता है। ओके, इसका एग्जाम्पल हम देख लें। तो देखिए एग्जाम्पल में हम लेंगे Subhash Chandra Bose was a great leader. Okay, Subhash Chandra Bose was a great leader. तो देखिए ग्रेट, यहाँ ग्रेट जो है ये सुभाष चंद्र बोस की क्वालिटी बता रहा है। तो यहाँ ग्रेट क्या है? ग्रेट ADJECTIVE है, और ADJECTIVE कौन सा? ADJECTIVE ऑफ क्वालिटी, ठीक है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे दे आर पुअर। ओके, तो पुअर कोई क्वालिटी नहीं है, ये एक स्टेट है। गरीबी क्या है? एक अवस्था है। तो यहाँ पुअर जो है ये ADJECTIVE ऑफ क्वालिटी है। ओके, एक और एग्जाम्पल लेंगे हम, जैसे this children are lovely. Okay, तो यहाँ क्या है? लवली ADJECTIVE है, ADJECTIVE ऑफ क्वालिटी। ओके, तो इस टाइप के जो भी वर्ड हैं जो क्वालिटी और स्टेट बताते हैं वो ADJECTIVE ऑफ क्वालिटी में आएँगे। तो इस वीडियो में हमने ADJECTIVE का डेफिनेशन एंड उसके टू काइंड्स डिटेल में पढ़ लिए हैं। अब मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, थर्ड से स्टार्ट करेंगे। Okay, thank you.